हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका MySirg.com के इस चैनल पे और मैं हूं आपका दोस्त Saurabh Shukla. और जैसा कि मैंने आप लोगों से वादा किया था कि LIVE Community Classes मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं, आज वो दिन आ गया है और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी लोगों को भी उतना ही एक्साइटमेंट होगा जितना मेरे को है। ये कोर्स में क्या-क्या होगा आज इसके बारे में भी पूरा ओरिएंटेशन मैं आपको दूंगा और साथ में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आज के सिलेबस में हम क्या करने वाले हैं। तो बेसिकली ये कम्युनिटी क्लासेस क्या है? कम्युनिटी क्लासेस यानी कि जो इतने समय से मैं पढ़ा रहा हूं और इतने सारे स्टूडेंट्स इस प्लेटफॉर्म से कनेक्टेड हैं, तो मैंने सोचा ठीक है अब ऐसा कुछ करना चाहिए। जैसे कुछ समय पहले हमने Logic Building का एक कोर्स चलाया था, तो उसी तरीके से मैंने सोचा कि चलो एक कोर्स और चलाते हैं, तो क्या सब्जेक्ट लें। तो कई लोग ने डिमांड करी थी कि C Language का कोर्स फिर से होना चाहिए, because मेरे चैनल पे पहले से काफी सारे वीडियो C Language के रखे हुए हैं, लेकिन वो सात आठ साल पुराने हैं। तो इतने पुराने वीडियोस होने की वजह से वो टर्बो बेस्ड हैं। तो अभी चाहिए स्टूडेंट्स को कि लेटेस्ट कंपाइलर पे हो, थोड़ा और ज्यादा पॉलिश्ड वीडियोस आए और इंटरेक्टिव वीडियोस हों। तो मैंने कहा चलो ठीक है। तो जो कम्युनिटी है हमारी, कम्युनिटी मतलब जो डेवलपर्स की कम्युनिटी है, जो स्टूडेंट्स की कम्युनिटी है, जो इस फील्ड में अपना करियर बनाना चाहते हैं, तराशना चाहते हैं, उन लोगों की कम्युनिटी है और मैं भी उस कम्युनिटी का एक पार्ट हूं। तो इतने समय से मेरा करियर भी इसी पर डिपेंडेंट है, तो मुझे ऐसा लगता है कि इस कम्युनिटी को कुछ तो देना चाहिए। इतना अगर कम्युनिटी से मुझे फायदा हुआ है तो मुझे भी कम्युनिटी के लिए कुछ करना चाहिए और उसी सिलसिले में ये कम्युनिटी क्लासेस स्टार्ट की जा रही है। तो ये LIVE classes होने वाली हैं। तो इसके बारे में मैं आज पहले आपको पूरी डिटेल दे देता हूं। और मैं यहाँ से कमेंट देख रहा हूँ, चैट, चैट विंडो मेरे को दिखाई दे रही है, काफी सारे लोग हैं। और सबसे पहले तो मुझे आप लोगों के लाइक्स दिख रहे हैं। फिलहाल यहाँ पे करीब सात सौ के आसपास लोग इस समय देख रहे हैं। इसका मतलब सभी लोग सीखना चाहते हैं, लेकिन सीखने के साथ साथ सभी लोगों को मैंने ये भी बताया हुआ है कि इसमें प्राइजेस मिलने के भी चांसेस हैं, बहुत हाई चांस है। तो वो भी क्या होने वाला है वो भी मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। लेकिन वन बाय वन, तो थोड़ा सा मैं अब आपको स्क्रीन शेयर करता हूं जिससे कि आपको मैं और क्लैरिटी के साथ बता सकूं चीजों।
ओके फाइन, तो I hope आपको स्क्रीन क्लियरली दिख रही होगी। यस, तो हमारा जो कोर्स है, कोर्स का नाम है C language, C language live community classes. मैं सबसे पहले इंट्रोड्यूस करूंगा कि इस कोर्स में क्या-क्या होने वाला है, ठीक है, क्या-क्या फैसिलिटीज आपको मिलने वाली है और क्यों ये कोर्स आपको करना चाहिए, इसके बारे में पहले मैं बात करूंगा आपसे। चलिए, सबसे पहली बात, ये ओरिएंटेशन मैं दे रहा हूं कि आज ये जो कोर्स है स्टार्ट हो रहा है, तो इसके बारे में पहले मैं बता देता हूं। तो कोर्स का नाम C-Language, ठीक है, कोर्स के सब्जेक्ट का है C-Language का है। तो जिन लोगों ने अभी तक कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं सीखी है, कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आपको नहीं आती है, आप इस कोर्स को करिए, आपके बेसिक्स हो जाएंगे, आपको समझ में आने लगेगी प्रोग्रामिंग, अंडरस्टैंडिंग हंड्रेड परसेंट बन जाएगी। तो बिल्कुल बेसिक से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं, ये आपको बात समझ में आ गई। दूसरी बात, जो लोग ऑलरेडी C-Language पढ़ चुके हैं, जिनको ऑलरेडी C-Language आती है, वो लोग भी इस कोर्स को कर सकते हैं। कुछ ना कुछ नया सीखने को भी मिलता है, रिवीजन भी होता है, और यहां पर सिर्फ क्लासेस नहीं होंगी, आपकी टेस्टिंग भी होगी। जी हाँ, YouTube पे शायद ऐसा कम देखने को मिलता है। YouTube पे अक्सर जो ट्यूटोरियल्स आपको मिलते हैं वो ट्यूटोरियल्स में मोनोलॉग होता है, यानी सामने वाला आपको पढ़ाता है लेकिन कोई फीडबैक नहीं होता, कोई टेस्टिंग नहीं होती, कोई इंटरेक्शन नहीं होता। लेकिन क्योंकि ये LIVE classes हैं, इसमें इंटरेक्शन भी होगा और मैं आपको असाइनमेंट्स भी दूंगा, आप टास्क भी करेंगे, आप चैलेंजेस भी करेंगे और जो लोग अच्छा परफॉर्म करेंगे उन लोगों को प्राइजेस भी मिलेंगे। इसीलिए आप लोग सभी लोग इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, जो लोग बिगिनर हैं वो लोग भी, और जिन लोगों को ऑलरेडी C-Language आती है वो लोग भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। यदि आप इंटरव्यू की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आपकी कॉलेज में कैंपस आने वाला है, तो भी ये क्लासेस आपके लिए बहुत अच्छी हैं। एक तो देखो, इन क्लासेस में कुछ पैसा नहीं लग रहा है, फ्री में आप देख सकते हो। दूसरा, इसमें प्राइजेस भी जीत सकते हो। तीसरा, आपके जो अभी टारगेट्स होंगे, जो गोल्स होंगे, वो अचीव करने में ये हेल्प भी आपको करेगा। ये क्लासेस रात को साढ़े नौ बज के पैंतालीस मिनट पे स्टार्ट होगी। जैसे आज हम लोगों ने क्लास स्टार्ट करी है नाइन फोर्टी फाइव पे, इसी तरीके से होगी। नॉर्मली ये क्लास वन आवर की होगी, एक घंटे की क्लास होगी हमारी, यानी nine forty five to ten forty five P M इसका टाइम होगा।
हमारी क्लासेस मंडे टू फ्राइडे चलेगी, सैटरडे संडे ऑफ रहेगा, पर मंडे टू फ्राइडे हमारी क्लासेस होंगी। आज ट्यूसडे है तो ट्यूसडे से अभी ये फ्राइडे तक इस वीक में क्लास चलेगी, फिर अगले वीक में फिर मंडे से स्टार्ट हो जाएगी और फ्राइडे तक चलेगी, इस तरीके से रहेगी। C-Language का सिलेबस तो काफी बड़ा है और काफी कुछ उसमें सिखाने के लिए है, पर मैंने ये प्लान किया है कि इसको मैं तीन स्टेजेस में कंप्लीट कराऊंगा। तो ये स्टेज वन है, यानी पूरा जो C-Language का सिलेबस है वो पूरा होगा, लेकिन उसको तीन स्टेजेस में हम करने वाले हैं। तो ये जो कोर्स है हमारा, ये हमारा स्टेज वन है, ठीक है, ये पहली स्टेज। तो पहली स्टेज में हम शुरुआत का 33% सिलेबस कर लेंगे। Thank you Sanjay Parmar. और उसके बाद फिर सेकंड स्टेज स्टार्ट होगा। तो सेकंड स्टेज और फर्स्ट स्टेज के बीच में हम थोड़ा सा गैप रखेंगे। वो गैप इसलिए भी जरूरी है क्योंकि आपको काफी ज्यादा प्रोग्रामिंग प्रैक्टिस भी करनी है ताकि आपका एक लेवल आ जाए। ये एक अनोखा एक्सपेरिमेंट इसलिए है क्योंकि नॉर्मली क्या होता है, आप वन गो में पूरा कोर्स करते हो, लेकिन प्रैक्टिस के लिए आपको समय नहीं मिलता। होता ये है कि हम हम लोग कुछ क्लासेस अटेंड करते हैं, हम लोग एक रिदम में प्रोग्रामिंग करते रहते हैं, उसके बाद फिर प्रोग्रामिंग करने का हमें समय नहीं मिलता और सिलेबस आगे बढ़ जाता है। तो स्टेज वन के बाद हम कुछ दिन का गैप रखेंगे और फिर स्टेज टू को स्टार्ट करेंगे, और उसके बाद फिर हम थोड़ा सा गैप रखेंगे और स्टेज थ्री को स्टार्ट करेंगे। और ये सारे जो सिलेबस हम कवर करने वाले हैं C-Language के, ये सारे वीडियोस अवेलेबल रहेंगे यूट्यूब पे, तो आप इनको बाद में भी देख सकते हैं। इसके अलावा ये जो स्टेज वन है ये कितने डेज का है, तो ये थर्टीन डेज की क्लासेस हैं। तो ये जो अभी स्टेज वन हम कंप्लीट करने वाले हैं ये थर्टीन डेज की क्लासेस होने वाली हैं, जिसमें से आज हमारा पहला दिन है। अच्छा, इसके बाद डेली आपको इसमें असाइनमेंट्स मिलेंगे, डेली असाइनमेंट्स मिलेंगे। रोज जो आप पढ़ाई कर रहे हैं उसमें जो भी आप सीखेंगे उससे रिलेटेड आपको असाइनमेंट मिलेंगे। जैसे आज हमारी जब क्लास हो जाएगी उसके बाद मैं असाइनमेंट पब्लिश करूंगा, लेकिन वो असाइनमेंट कहाँ कैसे मिलेगा ये मैं अभी आपको बताता हूं। पर वो जो असाइनमेंट है हो सकता है आज देर रात तक या कल सुबह तक पब्लिश हो, तो भी आपके पास समय रहेगा। और आज पहली क्लास है तो इतना ज्यादा कंटेंट नहीं हो पाएगा और इतना टेक्निकल डेप्थ में हम नहीं जा पाएंगे जिसमें आपको प्रोग्रामिंग प्रैक्टिस सभी करनी पड़े, इसलिए आज का असाइनमेंट थोड़ा सिंपल ही होगा। पर हाँ, ये असाइनमेंट आपको मिल जाएगा और डेली ही आपको क्लास के बाद असाइनमेंट मिलेंगे। तो इन असाइनमेंट्स को आपको सॉल्व करना है। अगर आप डेली के डेली सॉल्व करते चलेंगे तो डेफिनेटली आपको भी चीजें ज्यादा अच्छी तरीके से समझ में आएंगी, आपकी ग्रास्पिंग बहुत अच्छी होती जाएगी।
तो डेली असाइनमेंट होने के अलावा आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं वीकली असाइनमेंट्स या वीकली क्विजेस। वीकली क्विजेस मतलब हर फ्राइडे को आपको एक क्विज दिया जाएगा, जिस क्विज में कुछ क्वेश्चंस होंगे जो आपने हफ्ते भर में पढ़ा है उस पर बेस्ड होंगे, और उस क्विज को हम रखेंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, यानी कि उसमें हर सवाल पे कुछ ऑप्शंस होंगे जिसमें से एक सही ऑप्शन होगा, उसको आपको करना है। Thank you Sanjeev Ranjan. तो यहाँ पर ये जो क्विज होगा इसको आपको करना है, और इस क्विज में जो टॉपर्स होंगे उनको प्राइजेस मिलेंगे। यस, यही वो क्विज है। मतलब डेली जो असाइनमेंट है उस पर प्राइज नहीं है, क्योंकि डेली थोड़ी ना प्राइज बांटूंगा। फ्राइडे को, एवरी फ्राइडे को मैं प्राइजेस दूंगा। वीकली क्विज होगा तो क्विज में जिसकी परफॉर्मेंस अच्छी आएगी शायद उसका अनाउंसमेंट मंडे तक हो, आ, लेकिन फ्राइडे को ये टेस्ट आएगा और फ्राइडे को ही आपको उस टेस्ट को देना रहेगा क्लास के बाद। तो इसमें आपको मिलते हैं प्राइजेस। अब ये प्राइजेस क्या हो सकते हैं वो मेरे मूड पे डिपेंड करता है, आपके रिस्पॉन्सेस पे डिपेंड करता है। जितना अच्छा रिस्पॉन्स उतने अच्छे प्राइजेस। अगर मुझे लगता है कि आप लोग और ज्यादा पढ़ रहे हैं इन प्राइजेस के कारण, आपका उत्साह और ज्यादा बढ़ रहा है, तो मैं भी प्राइजेस खूब सारे दूंगा। ठीक है, अभी मैंने सोचा है कि टॉप फाइव लोगों को प्राइज दूं, आ, लेकिन देखते हैं कितने ज्यादा लोगों को प्राइजेस दे सकते हैं। तो आप तो दिल खोल के पार्टिसिपेट करिए, आप तो एंजॉय करिए इस लर्निंग को, और फिर क्या मिलता है वो तो अलग बात है, वो तो वो तो एक अचीवमेंट है। देखो, प्राइस सौ रुपए का हो या दस हजार रुपए का हो, उससे मतलब नहीं है। मतलब ये होता है कि आपने कुछ अचीव किया है, वो सेंस ऑफ अचीवमेंट ज्यादा इंपॉर्टेंट है बजाय इसके कि वो कितने अमाउंट का है। ऑब्वियसली इतने सारे प्राइजेस होंगे आपके पास, हर प्राइज मेरी कोशिश ये रहेगी आपके लिए मीनिंगफुल हो, आपके लिए वर्थ हो, और हमारी लर्निंग से रिलेटेड, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कहीं ना कहीं वो। तो आप जरूर इन प्राइजेस को एंजॉय करने वाले हैं, तो ये आप करिएगा। अच्छा, अब सवाल ये उठता है कि इसके अलावा मैं और क्या देने वाला हूं। इसके अलावा मैं देने वाला हूं आपको नोट्स, यानी क्लास में जो कुछ मैं पढ़ा रहा हूं, जो लिख रहा हूं, जो अभी आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, ये नोट्स के फॉर्म में आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो सोचिए जो कुछ आपने पढ़ा उसके नोट्स भी बनते जा रहे हैं आपके। अच्छा, इसके बाद इसके बाद ये सारी चीजें मिलेंगी कहाँ? असाइनमेंट्स कहाँ मिलेंगे आपको, ये नोट्स कहाँ मिलेंगे, वीकली क्विजेस कहाँ मिलेंगे? इनफैक्ट वीडियोस तो चलो आपको यूट्यूब पे भी मिल जाते हैं, लेकिन ये सारी चीजें आपको कैसे प्रोवाइड होंगी? तो इसके लिए मैंने लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रखा हुआ है, जो कि I neuron dot A I website का लिंक है, जो हमारे सीधे इस कोर्स का लिंक आपको मिल जाएगा। आपको वहां फ्री रजिस्ट्रेशन करना है, आपको कोई पैसा कहीं पर भी देने की जरूरत नहीं है, फ्री रजिस्ट्रेशन देना। फ्री रजिस्ट्रेशन इसलिए, रजिस्ट्रेशन इसलिए क्योंकि तब आपका नाम, आपका एड्रेस हमारे पास आ पाएगा, और जब आपकी डिटेल हमारे पास आ पाएगी, खासतौर पे आपका ईमेल आईडी आप हमारे पास आ पाएगा, तब जाके तो आपके प्राइजेस लगेंगे, तो हम आपको डिलीवर कर पाएंगे आपके घर पे। वरना पता कैसे चलेगा कि आ, किसने टेस्ट दिया था, कौन विनर था। वो ऑथेंटिकेशन के लिए भी जरूरी है कि आपका रजिस्ट्रेशन हो। तो अगर आप वीकली टेस्ट में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो उसके लिए जरूरी है कि आप आई न्यूरॉन की वेबसाइट पे इस कोर्स को ज्वाइन करें, इस कोर्स को एनरोल करें। तो आई न्यूरॉन की जो वेबसाइट है डॉट ए आई, इसका लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रखा है, इस पर आपको करना है एनरोल, ठीक है, एनरोल करना है इस कोर्स को। तो मैंने सीधे उसी का लिंक दिया हुआ है, आप उस पर क्लिक करिएगा, आप वहां से साइन अप करिएगा, अकाउंट बना लीजिएगा, जो इंफॉर्मेशन मांगी जा रही है वो सही सही इंफॉर्मेशन आप वहां पे दे दीजिए, और उसके बाद एक कोर्स का पेज आपको यहाँ पर दिखाई देने लग जाएगा। और ये जो कोर्स का पेज आपको दिखाई देगा, इसी में आपको असाइनमेंट्स भी मिलेंगे, क्विजेस भी मिलेंगे, नोट्स भी मिलेंगे और वीडियो लेक्चर्स भी मिलेंगे। मैं जानता हूं आप में से काफी सारे लोगों ने इसको ऑलरेडी एक्सप्लोर कर लिया है, लेकिन फिर भी जिन्होंने एक्सप्लोर नहीं किया है वो आज इसको एक्सप्लोर कर लीजिए और अपना अकाउंट जरूर बना लीजिए यहाँ पर, ताकि ये सारी सर्विसेज आपको मिल सकें। तो एक बार जल्दी से मैं पूछ लेना चाहता हूँ, चैट विंडो पे आप मुझे रिप्लाई कर दीजिए यदि आपको जितना मैंने ओरिएंटेशन दिया उसको समझने में कोई भी दिक्कत है तो, कोई भी डाउट है आपको तो आप मुझे बता सकते हैं, मैं उसको ले लूंगा। उसके बाद फिर मैं आज की जो लेक्चर है उसको स्टार्ट करना चाहता हूँ, because thirteen days का हमारा शेड्यूल है, तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम हम लोग सीधे क्लासेस स्टार्ट करा करेंगे। सभी कुछ क्लियर है? Thank you, thank you Simran, thank you Satyendra. और आपका एक्साइटमेंट बहुत अच्छा है, ये एक्साइटमेंट तेरह दिन की क्लासेस हैं, तेरह दिन तक बनाए रखना, ठीक है। चलिए, तो अब मैं क्लास स्टार्ट कर रहा हूं, क्लास पे फोकस करते हैं। अगर कोई दिक्कत आपको जाती भी है तो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में बाद में भी लिख सकते हैं, तो मैं कोशिश करूंगा वहां से भी आपको हेल्प कर सकूं या नेक्स्ट क्लास में उसके बारे में बता सकूं अगर आपको कोई भी डाउट आता है तो, ठीक है। तो चलिए अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है introduction, introduction to programming.
Introduction to programming. अच्छा, जल्दी से मुझे बताइए चैट विंडो पे कि आप में से कितने लोग हैं जिन्होंने अभी तक कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीखी ही नहीं है, कभी भी नहीं सीखी, उनको पता ही नहीं है प्रोग्रामिंग क्या होती है। क्या ऐसे लोग हैं क्लास में? मतलब बहुत थोड़े से ऐसे लोग हैं, अदरवाइज ज्यादातर लोग ऐसे हैं जिन्हें थोड़ा बहुत तो आइडिया है प्रोग्रामिंग का। चलिए ठीक है, लेकिन फिर भी मैं तो ऐसे ही स्टार्ट करूंगा कि जैसे ये पहली बार आप पढ़ाई कर रहे हो, है ना? क्योंकि कई बार क्या होता है, हम लोग पढ़ तो लेते हैं लेकिन हमारे बेसिक्स उतने स्ट्रांग नहीं हो पाते। कई चीजों की अंडरस्टैंडिंग तब होती है जब हम दोबारा उस चीज को पढ़ते हैं। यस, मैं आपको बताऊं, आज के समय में तो फिर भी ठीक हो गया, लेकिन पहले जब मैं पढ़ाई करता था तब हमारे समय पे कोई यूट्यूब नहीं था, इतने ऑनलाइन रिसोर्सेज नहीं थे, तो हम लोगों को बुक से पढ़ना होता था या कॉलेज में जो टीचर पढ़ाए उस पर डिपेंडेंट होना पड़ता था या प्रैक्टिकल खुद करके देखना पड़ता था। तो तब काफी ज्यादा हम स्ट्रगल करते थे चीजों को सीखने में, तो बहुत टाइम लगता था, एक ही चीज को बार बार करना पड़ता था। यानी मैंने C-Language शायद कई बार पढ़ी होगी, तो पहली बार में जब आपको कुछ समझ में आया तो सेकेंड टाइम पढ़ने में समझ में आता है कि नहीं, चीजें तो अब समझ में आ रही हैं। तो रिवीजन कभी खराब नहीं होता। आप, आप में से जितने लोग रिवीजन कर रहे हैं, मैं गारंटेड बोल रहा हूं आपको कुछ ना कुछ नया सीखने को जरूर मिलेगा। तो अभी मैं आपको बता रहा हूं इंट्रोडक्शन ऑफ प्रोग्रामिंग। सबसे पहले तो प्रोग्रामिंग होती क्या चीज है उसके बारे में बता रहा हूं, ठीक है। चलो देखो, सपोज करो एक बंदा है, मैं एक एक सिंपल सी कहानी बता रहा हूं, आप लोगों को सबको समझ में आएगी ये बात। मान लीजिए ये एक व्यक्ति है जो कि किसी इंश्योरेंस कंपनी में काम करता है, इंश्योरेंस कंपनी में एजेंट है। इसका काम क्या है, ये लोगों के पास जाता है और उनको पॉलिसी सेल करता है, उनको कन्विंस करता है कि आप ये इंश्योरेंस पॉलिसी परचेज करिए। सामने वालों से जब बात होती होगी तो वो पूछते होंगे कि भाई कितनी इसकी प्रीमियम आएगी, हर साल कितना पे करना पड़ेगा, फिर रिटर्न में कितना मिलेगा। सो, काफी कुछ मैथमेटिक्स इसमें पीछे लगेगा। तो ये एजेंट क्या करता है, ये बंदा क्या करता है, काफी कैलकुलेशन करता है, वो प्रीमियम कैलकुलेट करता है। प्रीमियम कैलकुलेट करने के लिए वो कुछ सवाल पूछता है कि आपकी एज क्या है, आप कितने साल के लिए लेना चाहते हैं पॉलिसी, क्या सम एश्योरेंस रखना, वो बहुत सारी चीजें इस तरह से पूछता है। और वो सारी चीजें पूछने के बाद वो थोड़ी देर कैलकुलेशन करता है और कैलकुलेशन करने के बाद बताता है कि आपकी इतनी प्रीमियम आएगी। नाउ ये प्रीमियम कैलकुलेट करने का कोई तो फॉर्मूला होगा, हो सकता है एक सिंगल फॉर्मूला ना हो, कुछ स्टेप्स हो जो परफॉर्म करनी पड़ेगी तब जाके वो प्रीमियम कैलकुलेट होगी, राइट।
तो ये मैनुअली ये सारा काम करता था। इमेजिन करो कि वो कैलकुलेशन कर रहा है और कैलकुलेशन करने में कई बार तो उससे मिस्टेक भी हो जाती थी, और मिस्टेक हो जाने का मतलब है गलत कमिटमेंट वो क्लाइंट से कर देता होगा और उसके बाद फिर उसे अपने जेब से पैसे भरने पड़ते हैं या कई सारी दिक्कतें उसको फेस करनी पड़ती होंगी। तो ये इस चीज से काफी परेशान है। तो ये व्यक्ति एक नॉन टेक्निकल पर्सन है, इसे कंप्यूटर के बारे में कोई आइडिया नहीं है, लेकिन इसका एक फ्रेंड है जो इसको सजेशन देता है कि तुम एक कंप्यूटर खरीद लो, क्योंकि कंप्यूटर एक ऐसी मशीन है जो हर तरह का कैलकुलेशन कर सकती है। तो ये बंदा बहुत खुश हो जाता है, इसको लगता है हाँ मेरे शायद प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिल गया है। तो वो एक कंप्यूटर खरीद के ले आता है। ये कंप्यूटर हो सकता है, लैपटॉप हो सकता है, ये खरीद के ले आया। अब ये सोच रहा है कि इस कंप्यूटर से वो कैलकुलेशन करवा लिए जाए, जब भी जरूरत पड़ेगी इस कंप्यूटर से कैलकुलेशन करवा लेंगे, तो एक तो एरर नहीं आएगी, फायदे तो बहुत सारे हैं, फास्ट भी हो जाएगा, सब कुछ ठीक है। प्रॉब्लम is कि इस कंप्यूटर को प्रीमियम कैलकुलेट करना आता नहीं है। तो ये अपने दोस्त के पास पहुंचता है कि अरे तुमने तो कहा था कि ये प्रीमियम कैलकुलेट कर देगा। तो उसका दोस्त बोलता है कि नहीं, मैंने ये कहा था कि कंप्यूटर में ये पोटेंशियल है कि वो हर तरह का कैलकुलेशन कर सकता है, लेकिन वो प्रीमियम कैलकुलेट नहीं कर पा रहा है। इसका मतलब उसे उसने अभी सीखा नहीं है कि प्रीमियम कैसे कैलकुलेट करना है। अगर तुम सिखा दोगे तो वो प्रीमियम कैलकुलेट कर देगा। तो इस व्यक्ति को समझ में नहीं आती बात कि यार इसका क्या मतलब है कि मैं सिखा दूंगा। तो बोले देखो ऐसा है कि कंप्यूटर पे कंप्यूटर काम तो बहुत सारे कर सकता है, लेकिन उसे हर काम सिखाना पड़ता है, उसको बताना पड़ता है कि कोई काम करने की स्टेप्स कैसे परफॉर्म करते हैं, क्या-क्या स्टेप्स परफॉर्म करते हैं। तो ये बंदे को जो भी थोड़ा बहुत समझ में आता है उस हिसाब से ये कंप्यूटर से बोलता है कि भाई ऐसे ऐसे कैलकुलेट करो और प्रीमियम कैलकुलेट हो जाएगी। पर कंप्यूटर को कोई भी बात समझ में नहीं आती, क्योंकि ये बंदा इस कंप्यूटर से किस भाषा में बात कर रहा है, या तो बात कर रहा है इंग्लिश में, या बात कर रहा है Hindi में, या कोई नेचुरल लैंग्वेज में जो कि इंसान ही समझ सकता है। तो भाई ये बात इस कंप्यूटर को समझ में नहीं आती, तो ये कंप्यूटर को कुछ भी समझ में नहीं आया, तो इसका काम नहीं होता। ये बड़ा परेशान हो जाता है कि भाई क्या होगा। तो ये जाता है एक प्रोग्रामर के पास। यस, ये प्रोग्रामर आप हो सकते हैं। ये बंदा इस प्रोग्रामर के पास जाता है और बोलता है कि यार मैं कंप्यूटर को सिखाना चाहता हूं कि प्रीमियम कैसे कैलकुलेट करें, ये ये समझ नहीं रहा है मेरी बात।
तो ये प्रोग्रामर बोलता है कि देखो जो कंप्यूटर है ना, वो सिर्फ बाइनरी लैंग्वेज समझता है, सिर्फ बाइनरी लैंग्वेज। क्या होती है बाइनरी लैंग्वेज, पता है आप लोगों को? ऐसी भाषा जिसमें हर शब्द जीरो वन से ही बनता है, that is called binary language. Bi मतलब टू, तो जिसमें दो ही सिंबल हैं, एक वन है एक जीरो है। अब कंप्यूटर बाइनरी लैंग्वेज ही क्यों समझता है, Hindi इंग्लिश क्यों नहीं समझता है? उसका रीजन है कि कंप्यूटर हार्डवेयर से बना है, इसमें रैम है, इसमें रोम है, इसमें प्रोसेसर है, इसमें हार्ड डिस्क है, इसमें कई सारे डिवाइसेस हैं, ये सब हार्डवेयर है। और किसी भी हार्डवेयर को दो स्टेट्स में रिप्रेजेंट करना ज्यादा आसान होता है बनिस्बत कि हम ज्यादा स्टेट्स में रिप्रेजेंट करें। मैं जानता हूं ये बात समझने में कई लोगों को दिक्कत गई होगी, तो मैं एक छोटे से एग्जाम्पल से इस बात को बता देता हूं, तब मैं कहानी को आगे बढ़ाऊंगा। जैसे एग्जाम्पल के लिए हमारे कंप्यूटर में होती है रैम। सभी ने सुना है रैम के बारे में? What is RAM? Random access memory. Yes, random access memory को प्राइमरी मेमोरी या मेन मेमोरी भी कहते हैं। ये जो मेमोरी होती है ना, ये बड़ी इंपॉर्टेंट मेमोरी है आपके कंप्यूटर में। ये मेमोरी प्रोसेसर से भी कनेक्टेड है और हार्ड डिस्क से भी कनेक्टेड है। ये मेमोरी में कुछ भी डेटा परमानेंटली स्टोर नहीं होता है, लेकिन जब भी आप अपने कंप्यूटर में कोई प्रोग्राम चलाते हैं, कोई सॉफ्टवेयर चलाते हैं, तो वो पहले रैम में आता है, तभी चल पाता है। जितनी देर वो एक्टिव है तब तक वो रैम में है। यस, तो सारे सॉफ्टवेयर इसी रैम के अंदर आते हैं। अब ये जो रैम हार्डवेयर है ना, जनरली ये बना है कैपेसिटर से। आप लोगों ने फिजिक्स में कैपेसिटर पढ़ा हुआ है? Do you know what is capacitor? Capacitor क्या होता है मालूम है? कैपेसिटर एक ऐसा फिजिकल डिवाइस है जिसमें चार्ज को होल्ड किया जाता है, ठीक है। कैपेसिटर बड़े भी होते हैं, छोटे भी होते हैं। ऐसे कैपेसिटर भी होते हैं जो ज्यादा चार्ज को होल्ड कर सकते हैं, ऐसे भी कैपेसिटर हैं जो कम चार्ज को होल्ड कर सकते हैं। ये तो बहुत कम चार्ज को होल्ड करने वाले कैपेसिटर की मैं अभी बात कर रहा हूं। बहुत छोटे छोटे कैपेसिटर्स, इतने छोटे कि इस रैम के अंदर रैम बनी होती है लाखों कैपेसिटर्स से। यस, छोटे छोटे लाखों कैपेसिटर्स इसके अंदर होते हैं। सोचिए रैम कितनी बड़ी है, इतनी बड़ी रैम है और इतने से हार्डवेयर के अंदर लाखों कैपेसिटर्स लगा दिए गए हैं। हर एक कैपेसिटर में या तो चार्ज है या चार्ज नहीं है, दो ही अवस्थाओं में वो रह सकता है, दो ही स्टेट्स में वो रह सकता है। तो अब आप देखिए कि ये हार्डवेयर दो ही स्टेट में रह सकता है।
किसी कैपेसिटर के अंदर या तो चार्ज है या नहीं। अब लाखों कैपेसिटर हैं, आप किसी एक कैपेसिटर की बात करिए, या तो उसमें चार्ज है या उसमें चार्ज नहीं है। अगर चार्ज है तो ये एक स्टेट है और चार्ज नहीं है ये दूसरी स्टेट है। हमने अपनी सहूलियत के लिए चार्ज है वाली स्टेट को बोल दिया वन, चार्ज नहीं है वाली स्टेट को बोल दिया जीरो। समझे बात को? एक सिचुएशन है, उसको हमने बोल दिया। जैसे हम कह रहे हैं बारिश हो रही है, इस स्थिति को हम वन बोलेंगे। बारिश नहीं हो रही है तो इस स्थिति को हम जीरो बोलेंगे। अरे भाई, हम किसी भी चीज को ऐसे एनकोडिंग कर सकते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही ये हमारे हमारे समझने के लिए हमने इस तरह की एनकोडिंग करी है। तो कैपेसिटर में चार्ज है तो वो वन है, चार्ज नहीं है तो वो जीरो कहलाएगा। अब सोच के देखिए कि हम बोलते हैं कि इस रैम में एक डेटा रखा हुआ है, लेट से एक नंबर रखा हुआ है, that is five. अब यार देखो, किसी भी इंफॉर्मेशन को ना हम बाइनरी में कन्वर्ट करने का कोई ना कोई मैथमेटिकल फॉर्मूला निकाल लेते हैं। तो फाइव का बाइनरी करना तो वैसे भी बहुत आसान है। अब जिसको बाइनरी में कन्वर्ट करना नहीं आता है कोई बात नहीं, आगे हम शायद इसको भी सीखेंगे। तो फाइव का बाइनरी होता है वन जीरो वन। तो इसका मतलब है लगातार के कोई तीन कैपेसिटर्स हैं, एक में चार्ज है, एक में चार्ज नहीं है और फिर अगले में चार्ज है। तो ये जो लगातार के तीन कैपेसिटर्स आपको दिखाई दे रहे हैं, मैं कहता हूं इसके अंदर वन जीरो वन रखा हुआ है और इसको आप फाइव मान सकते हैं क्योंकि ये फाइव का ही बाइनरी है। आया समझ में? मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये बेसिक सा कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। और रैम की टेक्नोलॉजी अलग है, वहां पर कैपेसिटर्स की बात हो रही है। दूसरा हार्डवेयर होगा उसमें टेक्नोलॉजी अलग हो सकती है, लेकिन टेक्नोलॉजी कोई भी हो, दो ही स्टेट में रिप्रेजेंट करना हार्डवेयर को ज्यादा आसान होता है। इसीलिए कंप्यूटर सिस्टम बाइनरी लैंग्वेज में काम करते हैं, क्योंकि वो इंफॉर्मेशन हार्डवेयर के थ्रू दो ही स्टेट्स के जरिए रिप्रेजेंट हो सकती है। तो I hope आपको ये बात समझ में आ गई होगी। ओके, एनीवेज, अब यहां पर हमें ये तो कहानी समझ में आ गई है, लेकिन जो हमारी मेन कहानी चल रही थी अब उसकी तरफ फोकस करते हैं। ठीक है, ये तो हो गया, इस, इसको छोड़ो या इसको बने रहने देता हूं क्योंकि ये नोट्स में आपके पास जाएगा। हाँ, तो यहां बात हो रही थी कि ये बंदा इस प्रोग्रामर से बोल रहा है कि मैं अपने कंप्यूटर को बता रहा हूं इंग्लिश में, Hindi में कि प्रीमियम कैसे कैलकुलेट करना है, पर वो समझ नहीं पा रहा है। तो ये प्रोग्रामर बोलता है कि देखो कंप्यूटर को बाइनरी लैंग्वेज आती है, तुम बाइनरी लैंग्वेज में उसे बताओ तो उसे समझ में आएगा। ये बंदा बोलता है भाई मुझे तो बाइनरी लैंग्वेज नहीं आती, मैं कोई टेक्निकल पर्सन तो हूं नहीं, मैं तो इंश्योरेंस एजेंट हूं, मुझे नहीं मालूम। तो प्रोग्रामर बोलता है कोई बात नहीं, मुझे भी नहीं मालूम है कि प्रीमियम कैसे कैलकुलेट होती है, तुम मुझे बता दो प्रीमियम कैसे कैलकुलेट होती है। तो ये बंदा प्रोग्रामर को कहता है कि देखो प्रीमियम कैलकुलेट करने का ये ये फॉर्मूला है, ये ये मैथमेटिकल स्टेप्स हैं, इनको करेंगे तो प्रीमियम कैलकुलेट हो जाएगी। ठीक है, अब ये प्रोग्रामर ने इस बात को सीख लिया है, शायद इंग्लिश में उन्होंने कम्युनिकेशन किया हो या Hindi में कम्युनिकेशन किया हो, अब इस प्रोग्रामर को पता है कि प्रीमियम कैसे कैलकुलेट होती है, लॉजिक उसको क्लियर है बिल्कुल। अब ये क्या करता है, क्योंकि ये प्रोग्रामर है, ये एक फाइल बनाता है जिसमें बाइनरी लैंग्वेज में उसी बात को लिख देता है। समझ पा रहे हैं मेरी बात? सिर्फ भाषा का ट्रांसलेशन है, जैसे Hindi से इंग्लिश में कन्वर्ट किया जा सकता है, उसी तरीके से जो बात इस प्रोग्रामर को समझ में आई है उसने वही बात बाइनरी लैंग्वेज में लिख दी है, क्योंकि ये टेक्निकल पर्सन है, ये प्रोग्रामर है। अब सोचो, ये बाइनरी लैंग्वेज में लिखी हुई फाइल ये प्रोग्रामर ने किसको दे दी? इस बंदे को दे दी, और क्या कहा कि सुनो ये सॉफ्टवेयर है, ओके, ये सॉफ्टवेयर है, इसको ले जाके तुम अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल कर देना, रख देना। तो क्या होगा, तुम्हारे कंप्यूटर के पास एक ऐसा सॉफ्टवेयर आ गया है जिसमें लिखा है कि कंप्यूटर को क्या स्टेप्स परफॉर्म करनी पड़ेगी जिससे कि प्रीमियम कैलकुलेट होगा। ओके, मतलब अभी तक कंप्यूटर को नहीं पता था कि प्रीमियम कैसे कैलकुलेट करें। इस फाइल के अंदर लिखा है कि प्रीमियम कैसे कैलकुलेट करें और जिस भाषा में लिखा है वो भाषा कंप्यूटर को आती है, that is binary language. बहुत बढ़िया। अब आपको यहां पर मैं एक और उदाहरण देता हूं जिससे आपको चीज समझ में आएगी। आप मुझे बताइए, आपके कंप्यूटर के अंदर आप मूवी देख पाते हैं? यस और नो? आप अपने कंप्यूटर के अंदर मूवी देख पाते हैं? यदि देख पाते हैं तो कोई सॉफ्टवेयर रिक्वायर्ड होगा ना उसके लिए, और शायद वीएलसी प्लेयर या विंडो मीडिया प्लेयर या कोई ना कोई सॉफ्टवेयर तो आपको चाहिए ना जिसके कारण आप अपने कंप्यूटर में मूवी देख पा रहे हैं। मैं ऑनलाइन की बात नहीं कर रहा हूं, इंटरनेट की बात नहीं कर रहा हूं, ठीक है? ओके, अगर आपको अपने कंप्यूटर में फोटो को एडिट करना है, आपका कंप्यूटर सक्षम है कि वो वो सारी कैलकुलेशंस कर सकता है जो रिक्वायर्ड होंगी, लेकिन आपका कंप्यूटर फोटो एडिट तभी कर पाएगा जब फोटो एडिट करने वाला सॉफ्टवेयर आपके कंप्यूटर में मौजूद होगा, जैसे एडोबी का फोटोशॉप या कोई भी दूसरा सॉफ्टवेयर। इसी प्रकार से अगर आप चाहते हो कि आप एक प्रेजेंटेशन बना सको, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन आप बनाना चाहते हैं, तो इसके लिए जरूरी है ना कि आपके कंप्यूटर में पावर पॉइंट सॉफ्टवेयर मौजूद हो। या आप सिंपल सा टेक्स्ट लिख कर रखना चाहते हैं अपने कंप्यूटर में, तो ये जरूरी है ना कि कोई टेक्स्ट एडिटर हो, जैसे कि नोटपैड, जिसकी मदद से आप ये काम कर पाएंगे।
मैं ये समझाना चाहता हूं कि आपके कंप्यूटर काम तो बहुत कुछ कर सकता है, लेकिन कोई पर्टिकुलर काम वो तभी कर पा रहा है जब उस काम को करने की स्टेप्स उसे पता है सॉफ्टवेयर के रूप में। अगर सॉफ्टवेयर है कंप्यूटर में तो वो वो काम कर पाएगा। तो अगर तुम्हारा कंप्यूटर सौ तरह के काम कर सकता है तो इसका मतलब सौ सॉफ्टवेयर तुम्हारे कंप्यूटर में रखे हुए हैं। अगर तुम्हारा वही कंप्यूटर हजार तरीके के काम करना चाहता है तो इसका मतलब है हजार सॉफ्टवेयर तुम्हारे कंप्यूटर में होने चाहिए। Is that clear? Without these software आपके कंप्यूटर में सारा पोटेंशियल है, लेकिन आप कर कुछ नहीं सकते हो। और ये जो एग्जाम्पल है ये आप पर भी लागू होता है। अगर मैं कहूं कि आपके अंदर पोटेंशियल तो बहुत है, कैसी लाइफ चाहते हो वैसी लाइफ हासिल करने का पोटेंशियल आपके अंदर है, लेकिन सही सॉफ्टवेयर आपके अंदर इंस्टॉल करना पड़ेगा। और वो क्या है? वो है लर्निंग। जी हाँ, जो आप Learn कर रहे हैं उसी से वो स्किल आपके अंदर डेवलप होती है। <laughs> ठीक है, तो आपको मेरी बात समझ में आ गई। अब लेकिन हमको ये समझना है कि ये जो प्रोग्रामर है इसने ये सॉफ्टवेयर बनाया कैसे। यस, कहानी के अगले मोड़ पे आते हैं जहां पर हम ये समझना चाहते हैं कि ये जो प्रोग्रामर है इसने ये सॉफ्टवेयर बनाया कैसे था। तो जैसा कि मैंने कहा कि एक ईएक्सी, एक सॉफ्टवेयर इसने बनाया है जो कि बाइनरी लैंग्वेज में कोडेड है। ये है वो सॉफ्टवेयर, ये एक फाइल है। फाइल तो आप सभी लोग समझते हैं, आपके कंप्यूटर में ढेर सारी फाइल्स आप लोगों ने देखी होंगी। ठीक है, इसको हम बोल रहे हैं सॉफ्टवेयर। ठीक, सॉफ्टवेयर, इसको हम एग्जीक्यूटेबल फाइल भी बोल सकते हैं। एग्जीक्यूटेबल फाइल मतलब ऐसी फाइल जिसको हम डायरेक्टली रन कर सकते हैं, चला सकते हैं। अगर विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम वाले मशीन की बात करूं तो वहां पर इस फाइल का एक्सटेंशन होता है डॉट ई एक्स ई। आप जानते हैं ना, आपके कंप्यूटर में जितनी भी फाइल्स रखी हैं उनका कुछ ना कुछ एक्सटेंशन होता है, कुछ नाम होता है। तो नाम, फिर डॉट, फिर एक्सटेंशन। नाम कुछ भी हो सकता है। अभी कई लोग जैसे एक्सटेंशन के बारे में नहीं समझते हैं, तो मुझे बताओ क्या आपको मालूम है dot M P three file क्या होती है? एम पी थ्री फाइल्स यानी कुछ सॉन्ग हो सकता है, कुछ ऑडियो हो सकता है। यस, ये ऑडियो फाइल है ना। ओके, अगर मैं लिख रहा हूँ डॉट जेपीजी तो क्या आप समझ पा रहे हो ये एक इमेज है? या मैंने लिखा डॉट टी एक्स टी तो ये एक टेक्स्ट फाइल है। यस, इसी तरीके से डॉट ई एक्स ई फाइल जो होती है वो एग्जीक्यूटेबल फाइल होती है, एग्जीक्यूटेबल फाइल। ठीक, इसके अंदर जो लिखा है ना वो जीरो वन में लिखा है, बाइनरी लैंग्वेज में।
अब क्या ये प्रोग्रामर ने ये exe file binary language में कोड करी है? क्या उसने कंप्यूटर पर बैठ के दिन रात ज़ीरो वन ज़ीरो वन टाइप करे? अरे हमारे कंप्यूटर में तो इतनी सारे कीज हैं, उन सबको छोड़ के सिर्फ वो दो ही कीज का इस्तेमाल कर रहा था, जीरो और वन, इसके अलावा और उसने कुछ नहीं करा। क्या एक्चुअल में ऐसा हुआ होगा? नहीं हुआ होगा, क्योंकि जीरो वन में टाइपिंग करना एक तो बहुत मुश्किल है, बहुत टाइम कंज्यूमिंग है। दूसरा, इसमें जरा सी एक मिस्टेक हो गई तो पूरा मीनिंग ही चेंज हो जाएगा, एक वन की जगह जीरो हो गया तो पूरा मीनिंग चेंज हो जाएगा। तीसरी बात यह है कि ये जो कोड लिखा जाएगा ये हार्डवेयर डिपेंडेंट हो जाता है। ये बाइनरी लैंग्वेज जो है ना वो हार्डवेयर डिपेंडेंट हो जाती है। तो इस प्रोग्रामर के लिए ये सही आइडिया नहीं है कि वो बाइनरी लैंग्वेज में सॉफ्टवेयर खुद कोड करे। इसीलिए वो सीखता है एक ऐसी भाषा जो काफी कुछ इंग्लिश जैसी है, और वो भाषा है C-Language. ठीक है, तो इस प्रोग्रामर ने क्या किया, C-Language सीख ली और इस C-Language में इधर कोडिंग करी होगी। तो ये जो फाइल बनाई, ये फाइल का एक्सटेंशन होगा डॉट सी, नाम चाहे जो रख लो आप, पर इसका एक्सटेंशन होगा डॉट सी। इसको हम बोलते हैं सोर्स फाइल, सोर्स फाइल। और इसके अंदर जो कोड आप लिखोगे, जो भी जो भी लिखोगे आप इस फाइल के अंदर, वो सोर्स कोड कहलाता है। क्लियर है? सोर्स कोड कहलाता है। ओके, अब ये लिखा किस लैंग्वेज में? C-Language में। अब ये जो C-Language है ये काफी कुछ इंग्लिश जैसी है। आप में से कई लोगों को जानकर आश्चर्य होगा कि कंप्यूटर को C-Language नहीं आती है। कंप्यूटर को सिर्फ एक ही भाषा आती है, that is binary language. तो अगर इस प्रोग्रामर ने C-Language में कोडिंग करी है, C-Language में लिखा है, क्या लिखा है उसने? अरे भाई वही जो प्रीमियम कैलकुलेट करने का लॉजिक उसने समझा था, वही इसके अंदर उसने C-Language में लिख दिया, इंग्लिश और Hindi में नहीं, C-Language में। लेकिन C-Language काफी कुछ इंग्लिश जैसी है, इसलिए हमें सीखने में आसान होती है। तो ह्यूमन अंडरस्टैंडेबल फॉर्मेट में ये लिखा होता है। अब ये जो C-Language में कोडिंग आपने कर दी, ये जो फाइल हमारी बन गई, ये फाइल आप तो समझ पा रहे हो क्योंकि आपको C-Language आती है, लेकिन लेकिन ये कंप्यूटर नहीं समझ पा रहा है, कंप्यूटर को सिर्फ बाइनरी लैंग्वेज आती है। तो क्या जरूरी है? जरूरी है ट्रांसलेशन।
यस, ट्रांसलेशन जरूरी है। कुछ तो ऐसा होना चाहिए जिससे कि ये डॉट सी फ़ाइल कन्वर्ट हो जाए डॉट ई एक्स फ़ाइल में। हम बोलते हैं इस प्रक्रिया को बिल्ड। क्लियर है? बिल्ड यानी ट्रांसलेशन कर दिया। C-Language में कुछ कोड लिखा है, इसको ट्रांसलेट करके बाइनरी लैंग्वेज में कन्वर्ट कर दिया। लेकिन ये कन्वर्ट करेगा कौन? ये कन्वर्ट करने के लिए सॉफ्टवेयर्स की जरूरत है, कुछ प्रोग्राम्स की जरूरत है। तो यहां पर एक प्रोग्राम होता है प्री प्रोसेसर, इसका कुछ रोल है। एक प्रोग्राम होता है कंपाइलर, इसका कुछ रोल है। एक होता है लिंकर, इसका भी कुछ रोल है। ये तीनों के एक सीक्वेंस में टीम एफर्ट करने के बाद डॉट सी फ़ाइल की मदद से डॉट ई एक्स फ़ाइल बन जाती है। क्या बात आपको समझ में आई? अगर मैं आपसे इन अ नटशेल पूछूं कि अगर कोई व्यक्ति को प्रोग्रामर बनना है, यानी वो सॉफ्टवेयर डेवलप कर सके C-Language के थ्रू, तो ये काम करने के लिए उसे कितनी स्टेप्स परफॉर्म करनी है? मात्र दो स्टेप्स। पहली स्टेप क्या है? पहली स्टेप क्या है? क्रिएट अ सोर्स फाइल। ये पहली स्टेप है। यानी आपने डॉट सी फ़ाइल बनाई और जो भी काम आप कंप्यूटर से करवाना चाहते हैं वो कोड आपने इसके अंदर लिख दिया, बस हो गया। कोड आपने इसके अंदर लिख दिया, हो गया, सेव कर दी फाइल। ये काम करने के लिए आपको कोई भी टेक्स्ट एडिटर चलेगा, कोई भी, आप नोटपैड पे भी कोडिंग कर सकते हैं, क्योंकि ये तो इंग्लिश जैसा है ना, तो आपके कीबोर्ड में जो कीज हैं उन्हीं से टाइप करके आप इजीली लिख दोगे। जब सोर्स फाइल बन जाए, सोर्स फाइल बनने के बाद सेकंड स्टेप क्या है? सेकंड स्टेप है बिल्ड सॉफ्टवेयर। और बिल्ड सॉफ्टवेयर करने में आपको कोई मेहनत नहीं करनी, आपको एक जगह क्लिक करना है और जो प्रोग्राम्स आपके कंप्यूटर में रखे हैं, प्री प्रोसेसर, कंपाइलर और लिंकर, ये अपना अपना काम कर देंगे और फाइनली बन जाएगी EXE file. यानी जो सेकंड स्टेप है ना, इसके लिए बस आपके कंप्यूटर में ये सारे प्रोग्राम्स होने चाहिए, बस, और कुछ नहीं है। जो भी कॉन्फ़िगरेशन है, जिस जो सेटअप हमको करना है वो हम कर देंगे, एक बार कर देंगे, उसके बाद आपको इसमें कभी टेंशन नहीं है। आप सेकंड स्टेप तो एक क्लिक पे काम हो जाएगा। सारी मेहनत कहाँ है? स्टेप नंबर वन में। तो अब आपने देखा सॉफ्टवेयर बनाने की जो जर्नी है ये कितनी सिंपल है।
समझ में आया सभी को? हाँ, अब हमको क्या करना है, ये स्टेप्स एक्चुअल में परफॉर्म करनी है। हमें ये तो समझ में आ गया कि सॉफ्टवेयर इस प्रोग्रामर ने कैसे डेवलप किया होगा, यस, लेकिन अब हमको समझना है कि हमें अपने कंप्यूटर पे क्या चीजें डाउनलोड इंस्टॉल करनी पड़ेंगी जिससे कि ये दो स्टेप्स एक्चुअल में हम कर पाएंगे। तो एक प्रोग्रामर की क्या जरूरत है? प्रोग्रामर की जरूरत है एनवायरनमेंट को सेटअप करना, अपने कंप्यूटर को इस बात के लिए तैयार करना। Setup environment for C language. आप में से क्या कोई ऐसा है जो टर्बो सॉफ्टवेयर को यूज करता है? टर्बो सॉफ्टवेयर अक्सर मैंने देखा अभी भी कई कॉलेजेस में टर्बो सॉफ्टवेयर पे ही पढ़ाया जाता है। इनफैक्ट मेरे भी जो पुराने वीडियोस बने हुए हैं वो टर्बो सॉफ्टवेयर पे हैं। यस, तो मैं आपको बता दूं कि जो टर्बो सॉफ्टवेयर है ना, ये बहुत पुराना है। टर्बो सी थ्री नाम से ये बहुत पुराना है, इसको हमको यूज नहीं करना है, ठीक है। अभी हमको मॉडर्न कंपाइलर्स वगैरह यूज करने हैं, इसलिए अभी नॉर्मली आप लोगों के पास विंडोज 8 या विंडोज 10 या विंडोज 11 है। विंडोज 7 बहुत ही किसी रेयरली किसी के पास अब बचा होगा, और विंडोज 7 अगर है भी तो उसको अपग्रेड करा लीजिए, because अब माइक्रोसॉफ्ट ने भी विंडोज 7 पे सपोर्ट देना बंद कर दिया है। तो आपके पास अपडेटेड ऑपरेटिंग सिस्टम हो तो ज्यादा बेटर है। और जनरली ये जो ऑपरेटिंग सिस्टम है ये 64 बिट के होते हैं, और टर्बो सॉफ्टवेयर पुराने जमाने का सॉफ्टवेयर है जो 16 बिट का सॉफ्टवेयर हुआ करता था। तो 16 बिट के बाद एक और जनरेशन आई थी 32 बिट की, उसके बाद अभी नेक्स्ट जनरेशन आई है 64 बिट की। तो आप समझ पा रहे होंगे कि हम अगर टर्बो सॉफ्टवेयर को यूज करेंगे पुराने जमाने के 16 बिट वाले सॉफ्टवेयर को, तो वो आउटडेटेड है आज की डेट में। साथ ही C-Language में, C++ language में काफी एडवांसमेंट हो चुका है, नए वर्जन्स आ चुके हैं, नई चीजें आ चुकी हैं। तो टर्बो जैसे सॉफ्टवेयर में वो नई चीजें वर्कआउट नहीं होंगी, क्योंकि उस समय जब टर्बो बना था तब वो चीजें नहीं एग्जिस्ट करती थी। तो इसीलिए हम लोग टर्बो को यूज नहीं करेंगे। अब जैसा कि मैंने बोला कि हमारे सिस्टम पे हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए बिल्ड करने के लिए प्रोग्राम्स, प्री प्रोसेसर चाहिए, कंपाइलर चाहिए, लिंकर चाहिए। पर इमेजिन करिए कि इन प्रोग्राम्स को हम अलग-अलग अपने सिस्टम पे रख देते हैं, तो एज अ बिगनर हमको काफी दिक्कत जाएगी सॉफ्टवेयर डेवलप करने में, क्योंकि हम हर एक काम टुकड़ों में कर रहे होंगे, अलग-अलग जगह पर कर रहे होंगे, और हमें बहुत सारा कुछ कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा अपने सिस्टम को। इसीलिए मेरा रिकमेंडेशन ये है कि अगर आप बिगनर हैं, आप पहली बार प्रोग्रामिंग सीख रहे हैं, तो आप कोई आईडीई का इस्तेमाल करें।
Now what is IDE? सुना होगा सभी लोगों ने। What is IDE? It is integrated integrated development environment. Integrated development environment, जैसे टर्बो भी एक आईडीई है। आईडी उस सॉफ्टवेयर को बोलते हैं जो प्रोग्रामर को सॉफ्टवेयर डेवलप करने के उद्देश्य से जो जो फैसिलिटी चाहिए एक सिंगल स्क्रीन पे प्रोवाइड करता है। यानी आप कोई आईडी सॉफ्टवेयर अपने कंप्यूटर पे इंस्टॉल करते हैं तो वो आईडी आपको एक सिंगल स्क्रीन प्रोवाइड करता है जहां पे वो सारी फैसिलिटीज हैं जो सॉफ्टवेयर डेवलप करने के दौरान आपको रिक्वायर हो सकती हैं। आप कोई प्रोजेक्ट बना रहे हैं, कोई सॉफ्टवेयर बना रहे हैं, उस दौरान आपको क्या-क्या चाहिए वो सारी फैसिलिटी आपको मिलेगी। नॉर्मली, नॉर्मली कोई भी आईडी कम से कम एक कोड एडिटर तो प्रोवाइड करता ही है। कोड एडिटर, डीबगिंग टूल्स और तीसरा बिल्ड टूल्स। ठीक है, तीन चीजें तो कम से कम प्रोवाइड करता ही है, हर आईडी प्रोवाइड करता है। इसके अलावा कुछ एडिशनल फीचर प्रोवाइड कर दे तो बात अलग है, लेकिन ये कम से कम तीन चीजें प्रोवाइड करता है। Don't bother कि अगर ये तीन चीजें क्या है हमको समझ में नहीं आ रहा है। देखो, आपको प्रोग्राम लिखना है, ठीक है, प्रोग्राम लिखना है C-Language में, यस, प्रोग्राम लिखना है आपको C-Language में, तो आप क्या करते हैं, एक टेक्स्ट एडिटर में लिख सकते हैं, टेक्स्ट एडिटर जैसे नोटपैड। पर उस टेक्स्ट एडिटर में आप जो लिख रहे हैं वो उस सॉफ्टवेयर की नजर में एक नॉर्मल टेक्स्ट है, वो उसको C-Language का प्रोग्राम नहीं मान रहा। ये आप जान रहे हैं कि वो C-Language का प्रोग्राम है, पर उसे नहीं समझ में आ रहा, तो इसीलिए वो आपकी कोई हेल्प नहीं कर पाएगा और आपके प्रोग्रामिंग एक्सपीरियंस कोई बहुत अच्छा नहीं रहेगा। लेकिन जो कोड एडिटर्स होते हैं ये टेक्स्ट एडिटर जैसे ही होते हैं, लेकिन ये आप जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में लिख रहे हैं उसको जानते समझते हैं। इसीलिए जब आप कोड एडिटर में प्रोग्राम लिखते हैं तो वो आपको अलग-अलग कलर से प्रोग्रामिंग एलिमेंट्स को हाईलाइट करके बताता है, जिससे आपको उसको रीड करना भी आसान होता है और आप अगर कुछ गलतियां कर रहे हैं तो वो आपको इजीली समझ में भी आती है।
इतना ही नहीं, कोड एडिटर आपको बहुत सारी फैसिलिटीज देता है ड्यूरिंग कोडिंग। तो जब आप कोडिंग कर रहे हैं उस दौरान आपको जितना ज्यादा ईज ऑफ डेवलपमेंट फील कराया जा सकता है, ये कोड एडिटर आपको फील कराते हैं। तो एक प्रोग्रामर के नजरिए से प्लेन टेक्स्ट एडिटर पे भी आप कोडिंग कर सकते हैं, लेकिन ज्यादा बेहतर होगा कि आप कोड एडिटर पे करें। अब आप कोई सा भी आईडी इस्तेमाल कर लें, उसमें कोड एडिटर होता ही है, तो आपको अलग से कोड एडिटर की फिर जरूरत नहीं पड़ती। डीबगिंग टूल्स का मतलब ये होता है कि जब आप कोई सॉफ्टवेयर बनाते हैं, प्रोग्राम बनाते हैं, तो उसकी टेस्टिंग भी रिक्वायर्ड होती है। अब उसकी टेस्टिंग करने के लिए जो जो प्रोग्राम्स होते हैं वो हैं डीबगिंग टूल्स। तीसरी चीज है बिल्ड टूल्स। बिल्ड टूल्स के अंतर्गत ही आता है प्रीप्रोसेसर, कंपाइलर एंड लिंकर, यानी कि सॉफ्टवेयर बिल्ड करने के लिए जिन चीजों की जरूरत है वो कहलाता है बिल्ड टूल्स। तो आप कई सारे आईडीज मार्केट में हैं, उनमें से कोई सा भी यूज कर सकते हैं। मैं कुछ आईडीज का एग्जाम्पल आपके सामने लिख के देता हूं। देखो, जैसे एक आईडी है, एक तो टर्बो ही है जिसको मैं रिकमेंड नहीं कर रहा हूं, लेकिन एक आईडी है कोड ब्लॉक्स। ठीक है, कोड ब्लॉक्स बहुत अच्छा आईडी है, आप इसको यूज कर सकते हैं। एक है डेव सीपीपी। देखो, ये जितने भी आईडीज है ना, इसमें आप सी की प्रोग्रामिंग भी कर सकते हो और C++ की भी कर सकते हो, यानी दोनों के लिए कॉमन आईडी चलेगा। तो कोड ब्लॉक्स में भी कर सकते हो, डेव सीपीपी में भी कर सकते हो, और ऐसे और भी बहुत सारे आते हैं। आपके पास एक और ऑप्शन है जो है वीएस कोड। वीएस कोड जो कि माइक्रोसॉफ्ट वालों का है। अब विजुअल स्टूडियो अलग है और वीएस कोड अलग है, ध्यान रखना इस बात को। वीएस कोड एक कोड एडिटर है, ठीक है। वीएस कोड क्या है? It is only a code editor, ये आईडीई नहीं है, ये केवल एक कोड एडिटर है। लेकिन बहुत सारे प्रोग्राम्स की मदद से इसको आईडी जितना सक्षम बनाया जा सकता है। ये एक ऐसा यूनिवर्सल कोड एडिटर है जिसमें आप एक्सटेंशंस की मदद से, यानी एडिशनली आप प्रोग्राम्स जोड़ सकते हैं वीएस कोड के साथ। वीएस कोड ये फैसिलिटी देता है कि आप वीएस कोड को सिंपल कोड एडिटर ना रहते हुए उसको और भी कई सारी फैसिलिटी प्रोवाइड करने के लिए लायक बना सकते हैं। आप समझे मेरी बात? वीएस कोड एक कोड एडिटर है, मतलब अगर सिंपल भाषा में समझा जाए तो उसमें सिर्फ आप प्रोग्राम लिख सकते हैं और कुछ नहीं कर सकते। अभी तो आपको उसे बिल्ड भी करना है ना, तो बिल्ड करने की फैसिलिटी वीएस कोड आपको नहीं दे रहा है, लेकिन आप एडिशनली कुछ और प्रोग्राम्स यूज कर सकते हैं वीएस कोड के साथ। तो वीएस कोड में एक्सटेंशंस की फैसिलिटी होती है जिसके थ्रू आप एडिशनल कई सारे प्लगइन्स, प्रोग्राम्स को अपने वीएस कोड के साथ टीम अप कर सकते हैं, यानी उसके साथ जोड़ सकते हैं। तो वीएस कोड की जो कैपेबिलिटी है इन एक्सटेंशंस की मदद से बढ़ाई जा सकती है और ये एक्सटेंशंस को कभी भी आप इंस्टॉल और अनइंस्टॉल कर सकते हो। तो आप ये तय कर सकते हो कि वीएस कोड की कैपेबिलिटी कितनी रखनी है। वीएस कोड इतना पॉपुलर कोड एडिटर इसलिए है क्योंकि ये C-Language के भी काम आ जाता है, C++ के भी काम आ जाता है। आप JAVA वाली प्रोग्रामिंग भी कर सकते हैं, Python की भी प्रोग्रामिंग कर सकते हैं, आप HTML में भी काम करना चाहें, CSS में भी काम करना चाहें, यानी ये बहुत सारी प्लगइन्स प्रोवाइड करता है, एक्सटेंशंस प्रोवाइड करता है, जिसकी मदद से ये एक यूनिवर्सल आईडी की तरह बिहेव करने लग जाता है। तो वीएस कोड है तो कोड एडिटर, पर एक्सटेंशंस की मदद से ये आईडी जितना केपेबल हो जाता है। और क्योंकि ये इतना एक्सटेंसिबल है, इसको एक्सटेंड किया जा सकता है एक्सटेंशंस की मदद से, तो इस, इसमें आ, बहुत सारी फैसिलिटीज हम ऐड कर पाते हैं जो कि एक आईडी में थोड़ी लिमिटेड होती हैं। उसमें भी प्लगइन्स का ऑप्शन रहता है लेकिन फिर भी वो लिमिटेड रहता है। तो वीएस कोड इसलिए काफी ज्यादा पॉपुलर हो गया। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा यही तीन नाम, या तो आप कोड ब्लॉक्स पे करें काम, या आप डेव सीपीपी पे करें, या फिर आप वीएस कोड पे करें। नंबर वन और टू पे कोड ब्लॉक्स और वीएस कोड है। डेव सीपीपी को मैं नंबर थ्री पे रख रहा हूं। तो आप कोड ब्लॉक्स या वीएस कोड में से कोई सा भी यूज कर सकते हैं, जिसको जिसका एनवायरनमेंट पसंद आए। मुझे कोड ब्लॉक्स का पर्सनली पसंद है, लेकिन ज्यादा पॉपुलर है वीएस कोड। वीएस कोड इसलिए क्योंकि आपका एक बार क्या होता है, किसी सॉफ्टवेयर को यूज करने पर आपको उसकी आदत हो जाती है, आपके उस, आपको उसके कंट्रोल्स बहुत इजी लगने लगते हैं, आपको उसके शॉर्टकट्स याद हो जाते हैं। तो सेम वीएस कोड आप यूज कर सकते हो अगली प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के लिए भी, उसके बाद भी कोई लैंग्वेज सीख रहे हो तो उसके लिए भी आप सेम वीएस कोड यूज कर रहे हो। पर ऐसा कोड ब्लॉक्स में नहीं हो पाएगा। कोड ब्लॉक्स अगर आप सी, C++ के लिए यूज कर रहे हो तो शायद कोई दूसरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज लाइक Python के लिए आप कोड ब्लॉक्स को यूज नहीं कर पा रहे हो, तो फिर आपको कोई नया सॉफ्टवेयर चाहिए होगा, तो नया तरह का एनवायरनमेंट होगा। लेकिन वीएस कोड में वो दिक्कत नहीं है, इसीलिए भी ज्यादातर लोग वीएस कोड का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, पर specifically C and C++ के लिए कोड ब्लॉक्स भी बेहतरीन है और वीएस कोड भी बहुत अच्छा है। तो क्या अब आप लोग जानना चाहते हैं कि वीएस कोड को कैसे डाउनलोड इंस्टॉल करना है, या आप जानना चाहते हैं कोड ब्लॉक्स को कैसे डाउनलोड इंस्टॉल करना है?
क्या करना चाह रहे हैं आप? वीएस कोड पे, वीएस कोड या कोड ब्लॉक्स? आपके पास अगर पहले से है तो बहुत ही अच्छी बात है, है ना, और अगर आपके पास पहले से नहीं है तो उसको आपको डाउनलोड इंस्टॉल करना है। तो मैं आपको बता देता हूं कैसे डाउनलोड इंस्टॉल करना है, राइट? कैसे डाउनलोड इंस्टॉल करना है उसके बारे में बताता हूँ। ओके।
यस, अभी आवाज आ रही है क्या? आवाज आ रही है? ओके, I guess अभी आप लोगों को आवाज आ रही होगी। चलिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कोड ब्लॉक्स अगर आपको डाउनलोड करना है, इंस्टॉल करना है तो कैसे करेंगे, फिर मैं वीएस कोड का भी बताता हूँ, दोनों का बताता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर चलते हैं। यहाँ पर सबसे पहले मुझे लिखना है डाउनलोड वीएस कोड, नहीं वीएस कोड नहीं, पहले कोड ब्लॉक्स को बता रहा हूँ। Code blocks, download code blocks, ठीक है, इस पे आपको जाना है। और यहाँ पर आप देखिए सबसे पहला लिंक आपको दिखाई दे रहा है डाउनलोड कोड ब्लॉक्स। क्लियर है सभी को? डाउनलोड कोड ब्लॉक्स, इस पर आप क्लिक करते हैं, आप कोड ब्लॉक्स की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं, code blocks dot O R G slash downloads. यहाँ पर आप देखिए डाउनलोड्स के नीचे सबसे पहला लिंक दिख रहा है डाउनलोड दी बाइनरी रिलीज, आप इस पर करिए क्लिक। देखिए यहाँ पर नीचे जब आप आएंगे तो आपको तीन ऑपरेटिंग सिस्टम लिखे हुए दिख रहे हैं, विंडोज, लिनक्स एंड मैक। अब आपका ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है? ज्यादातर लोगों का विंडोज है, तो वो विंडोज पे क्लिक करेंगे। जब विंडोज पे क्लिक करेंगे तो यहाँ उन्हें ढेर सारे ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं। यदि आपका ऑपरेटिंग सिस्टम 64 बिट का है तो ये जो चौथा वाला लिंक दिख रहा है ना आपको, इसको आपको डाउनलोड इंस्टॉल करना है। या तो आप फॉस हब पे क्लिक कर दें या सोर्स फॉर्ज डॉट नेट पे क्लिक कर दें। क्लिक करेंगे ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा और इससे आएगी आपके कंप्यूटर में सेटअप फाइल, जिस पे डबल क्लिक करके आप इंस्टॉलेशन स्टार्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट पे क्लिक करके वो इंस्टॉल हो जाएगा, कुछ भी उसमें रॉकेट साइंस नहीं है। लेकिन अगर आपका ऑपरेटिंग सिस्टम 32 बिट का है तो फिर आपको ये सेकंड लास्ट वाला लिंक देखना है और इसको आपको डाउनलोड इंस्टॉल करना है। क्लियर है? और कोड ब्लॉक्स जो है वो कुछ ऐसा दिखाई देता है, ठीक है। ये कोड ब्लॉक्स आईडी है, चलिए, ये तो हो गया अगर आपको कोड ब्लॉक्स यूज करना है। पर मान लीजिए आपको कोड ब्लॉक्स यूज नहीं करना है, आपको यूज करना है विंडोज वी एस कोड। तो अब हम लोग समझ लेते हैं वी एस कोड कैसे यूज होगा। क्लियर? वी एस कोड, तो अगर वी एस कोड आपको डाउनलोड इंस्टॉल करना है तो सबसे पहले तो आपको तीन चार स्टेप्स हैं एक्चुअल में, यहाँ पर मैं एक एक करके वो स्टेप्स बता देता हूँ आपको, because ऐसे तो बहुत मुझे वी एस कोड के बारे में बस यही एक चीज़ बहुत अच्छी नहीं लगती है कि उसमें थोड़ा सेटअप करने में टाइम लगता है। अदरवाइज अगर आप कोड ब्लॉक्स की बात करोगे ना तो कोड ब्लॉक्स में वो दिक्कत नहीं जाती, लेकिन एक बार वी एस कोड में वो सेटअप हो गया ना तो वो ज़्यादा बेटर लगेगा आपको। ठीक है, चलिए तो यहाँ पर मैं आपको एक एक स्टेप बताता हूँ कि कैसे आपको डाउनलोड इंस्टॉल करना है। वी एस कोड के लिए बता रहा हूँ। वी एस कोड पहली स्टेप, सबसे पहले आपको क्या करना है, आप डाउनलोड करेंगे वी एस कोड सॉफ्टवेयर को। ठीक है, वी एस कोड को आप सबसे पहले डाउनलोड करेंगे। आ, ये आप सीधे गूगल पे लिखेंगे ना डाउनलोड वी एस कोड, तो भी आपको लिंक मिल जाएगा। अदरवाइज मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक भी प्रोवाइड कर दूंगा। एक बार डाउनलोड हो गया तो उसको बस आपको सेटअप फाइल को रन करना है और वी एस कोड सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो जाएगा। इसमें कुछ दिक्कत नहीं है, इसको ये हो जाएगा। ये ज़्यादा मेमोरी भी नहीं लेता है, तो 300-400 एमबी के आसपास ये मेमोरी लेगा, डिपेंडिंग कि आपने कब इसको इंस्टॉल किया। अभी फ़िलहाल अगर इंस्टॉल करेंगे लेटेस्ट वर्जन तो आप देखेंगे करीब 300 एमबी के आसपास ये मेमोरी लेगा। ओके, नेक्स्ट टास्क ये है आपका। एक्चुअल में जब आप कोड ब्लॉक्स को डाउनलोड इंस्टॉल करते हैं ना तो उसके साथ कंपाइलर भी आ जाता है। मतलब जो ऑप्शंस मैंने आपको बताया उसमें कंपाइलर भी आ जाता है। आपको अलग से कंपाइलर को डाउनलोड इंस्टॉल नहीं करना पड़ता अनटिल अनलेस कोई स्पेसिफिक कंपाइलर आप चुनना चाहते हो।
कंपाइलर क्या है, मैंने अभी आपको बताया था, जब आप बिल्ड करते हैं तो आपको प्री प्रोसेसर, कंपाइलर, लिंकर की जरूरत पड़ती है। तो उसमें कंपाइलर का रोल बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि कंपाइलर ही है जो सोर्स कोड को बाइनरी कोड में, मशीन कोड में कन्वर्ट करता है। तो इसीलिए कंपाइलर जरा इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर है। ये कंपाइलर हम कौन सा यूज करेंगे, तो देखो C-Language के लिए ना हम लोग कंपाइलर यूज करेंगे जीसीसी, और C++ कल को करोगे तो वो होगा जी प्लस प्लस, ठीक है। ये कंपाइलर यूज किए जाते हैं यहाँ पर। कंपाइलर्स और भी आते हैं, लेकिन ये सबसे ज्यादा पॉपुलर कंपाइलर्स हैं, तो हम इसी की बात कर रहे हैं। ओके, ठीक है। सो नेक्स्ट स्टेप is कि डाउनलोड कंपाइलर। अब कंपाइलर कैसे डाउनलोड करना है उसके बारे में समझते हैं। आप लोग क्या करना, एक वेबसाइट का मैं लिंक देता हूं, उस वेबसाइट से करना, अदरवाइज आपको ज्यादा सेटिंग करनी पड़ेगी, इसलिए मैं वो वेबसाइट का लिंक दे रहा हूं। वेबसाइट रहेगी dot net slash min G W min G W dot H T M L. आप इस वेबसाइट पे, इस यूआरएल पे विजिट कर लेना। इस वेबसाइट पे आप जाओगे ना तो वहां पर आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा, वहां पे भी आपको दो ऑप्शंस दिखाई देंगे, तो उसमें आपको सेलेक्ट करना रहेगा, फाइल का नाम है मिन जी डब्ल्यू, और जो भी वर्जन होगा उसका, अभी शायद लेटेस्ट देखेंगे तो 18.0 हाइफन विदाउट गिट डॉट ई एक्स ई। वहां दो फाइल्स मिलेंगी, उसमें से एक फाइल का नाम ये रहेगा, आप इस पे क्लिक कर दीजिएगा तो ये डाउनलोड हो जाएगी आपके कंप्यूटर में, ठीक है, डाउनलोड हो जाएगी। अभी मैं आपको इसका प्रैक्टिकल भी दिखाता हूं, पहले आप थ्योरी समझ लीजिए कि क्या-क्या आपको करना है इन टोटल, ठीक है। ये जो आपने डाउनलोड किया ना, ये एक्चुअल में क्या है, इंस्टॉलर है।
इंस्टॉलर। तो आपको इसको रन करना पड़ेगा। इसको रन करोगे तब जाके ये कंपाइलर आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल होगा और सेव हो जाएगा। मतलब कुछ फाइल्स हैं जो प्रॉपर जगह पर सेव हो जाएंगे। कहाँ पे आप इसको सेव करना चाहते हो, मेरा रिकमेंडेशन है आप एक काम करना, सी ड्राइव में इसको सेव कर देना। सी ड्राइव में सेव करोगे तो एक फोल्डर इसके अंदर बन जाएगा मिन जी डब्ल्यू नाम का, और उसी के अंदर सारी चीजें सेव हो जाएंगी। ठीक है, तो सी ड्राइव के अंदर आप इसको सेव कर देना, क्योंकि जब आप इसका इंस्टॉलर चलाओगे तो वो आपसे पूछेगा कि कहाँ पर रखनी है, तो आप कर दोगे सी ड्राइव बता देना, वो सी ड्राइव में इंस्टॉल कर देगा। इसके बाद आपको एक और काम करना पड़ेगा, वो है एनवायरनमेंट वेरिएबल में इसका पाथ सेट करना पड़ेगा। एनवायरनमेंट वेरिएबल में इसका पाथ सेट करना पड़ेगा। ये भी मैं बताता हूँ कैसे, प्रैक्टिकली बताता हूँ कैसे होगा। एनवायरनमेंट वेरिएबल में इसका पाथ सेट करना पड़ेगा, और पाथ किसका सेट करना है आपको, इस कंपाइलर का सेट करना, और ये कंपाइलर कहाँ रखा है उस जगह का आप पाथ बताओगे, और वो पाथ है सी ड्राइव के अंदर मिन जी डब्ल्यू नाम से जो फोल्डर बना है उसके अंदर बिन फोल्डर, ये है पाथ, ये हमको सेट करना है, क्योंकि बिन फोल्डर के अंदर ही जीसीसी फाइल है और जी प्लस प्लस फाइल है, ये सब वहीं रखी हुई है। क्लियर है? ये आपने कर लिया। अब आ जाइए थर्ड स्टेप पे। थर्ड स्टेप पे जब आएंगे तो आप वीएस कोड को ओपन करेंगे और इसमें दो एक्सटेंशंस आपको डाउनलोड करने हैं, प्लगइन हैं, दो एक्सटेंशंस हैं। तो एक्सटेंशंस फॉर वीएस कोड, तो आप वीएस कोड ओपन करेंगे, उसी में मैं बताता हूं किस तरीके से होगा। तो कौन-कौन से हैं, एक आप यूज करेंगे सी C++ जो माइक्रोसॉफ्ट वालों का है, इंटेलिसेंस, ये माइक्रोसॉफ्ट वालों का है, ठीक है। ये प्लगइन आपको करना है, और दूसरा आपको करना है कोड रनर। कोड रनर, ये जो कोड रनर है, ये क्योंकि बहुत सारे वहां प्लगइन्स होते हैं, आप कंफ्यूज ना हो जाएं, तो इसका जो क्रिएटर है उनके नाम पर है जुनहैन, तो ये नाम से आप पहचान जाएंगे। ठीक, इतना आपने कर दिया, हो गया आपका इंस्टॉलेशन हो गया। ये तीन स्टेप करनी पड़ेगी। तो I know VS Code के लिए थोड़ा सा आपको एफर्ट डालने पड़ेंगे, बाकी अदरवाइज तो बहुत सिंपल है। कोड ब्लॉक्स करेंगे तो बहुत सिंपल हो जाता है। लेकिन ठीक है, जो आपकी चॉइस है आप वो करिएगा, मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं थ्रू आउट the course आप जैसा बोलें मैं VS Code पे भी बता सकता हूँ, कोड ब्लॉक्स पे भी बता सकता हूँ। तो चलिए अब इसका प्रैक्टिकल बता देता हूँ। ओके, तो यहाँ पर मुझे लिखना पड़ेगा सबसे पहले download VS Code for Windows. तो देखो मैं आ गया code dot visual studio dot com पे। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर तीन अलग-अलग ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में बताया हुआ है, विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम, लिनक्स और मैक। तो आपके ऑपरेटिंग सिस्टम के हिसाब से आप डाउनलोड इंस्टॉल करेंगे। जैसे विंडोज है तो आप ये विंडोज वाले पे क्लिक कर देंगे। आप इस पे क्लिक करेंगे तो इंस्टॉलर आपके सिस्टम पे आएगा। अब मेरे सिस्टम पे आ रहा है लेकिन मैं उसको कैंसिल कर रहा हूँ because मैंने तो ऑलरेडी डाउनलोड इंस्टॉल करके रखा हुआ है। ठीक है, ये इस तरीके से डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाता है। तो अब आपको ये तो समझ में आ ही गया कि ये इस तरीके से डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद आप इस पर डबल क्लिक करेंगे तो ये इंस्टॉलेशन की प्रक्रिया इसकी स्टार्ट हो जाएगी। और जैसा कि मैंने कहा कि जब आप इसको इंस्टॉल करेंगे सिंपली नेक्स्ट नेक्स्ट पे क्लिक करते जाना है, ये हो जाएगा। फिर भी मैं आपको, क्योंकि ये इसकी रिकॉर्डिंग रहेगी, आपको अगर कुछ दिक्कत जा रही है तो मैं आपको बता देता हूँ। आ, पहले सबसे पहले जैसे ही आप इंस्टॉलर चलाएंगे तो उसमें एग्रीमेंट एक्सेप्ट करने को बोला जाएगा, आप एग्रीमेंट को एक्सेप्ट करिएगा। उसके बाद वो पूछेगा कि आपके पास मेमोरी रिक्वायरमेंट है 300 MB के आसपास, वो बोलेगा, आप सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद फिर एक और बार आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा, कुछ भी सेटिंग्स में चेंजेस नहीं करने हैं। हाँ, वहां पे एक होगा add to path, additional task add to path, उस पर बाय डिफॉल्ट चेक्ड रहेगा, आपको चेक्ड ही रखना है और कुछ नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करिए, मतलब देखा जाए तो आप कुछ भी नोटिस नहीं करेंगे, नेक्स्ट नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं होगी। और फिर फाइनली एक इंस्टॉल नाम की बटन होगी, उस पर आप क्लिक करेंगे, इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो जाएगा और जब वो फिनिश हो जाएगा तो आप VS Code को लॉन्च कर सकते हैं। क्लियर? ओके, VS Code हो जाने के बाद जो मैंने अगली वेबसाइट आपको बताई है उसके बारे में देख लेते हैं, जो सेकंड स्टेप मैंने बताई है।
dot net slash mingw dot H T M L. अच्छा, स्पेलिंग मिस्टेक कर दिए, डब्ल्यू दो बार लिख दिया है। ठीक है, आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर। और इसमें आप देखिए कि एक लिंक तो ये लिखा है MinGW eighteen point O dot E X E और एक लिखा हुआ है MinGW eighteen point O without git dot E X E. आप वैसे दोनों में से कोई सा भी कर लें, मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट हाँ ये जो दूसरा वाला है वो कम मेमोरी ले रहा है, इसलिए दूसरे वाले का बोला है। बाकी आप दोनों में से कोई सा भी कर सकते हैं। ठीक है, तो आप ये दूसरे वाले को क्लिक कर दीजिए, ये आपके सिस्टम पे डाउन डाउनलोड होके आ जाएगी। इंस्टॉलर आ गया आपके पास, इंस्टॉलर आ गया। उसके बाद फिर आपको बस इस पर डबल क्लिक करना है। जब डबल क्लिक करेंगे तो वो एक जगह पूछेगा पाथ, कहाँ पे आप इसे स्टोर करना चाह रहे हैं। तो उधर बाय डिफॉल्ट कुछ लिखा होगा, अगर आप नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे तो फिर वो बाय डिफॉल्ट वो उस जगह पे स्टोर हो जाएगा। तो इसीलिए मैं चाहता हूं कि आप मेंशन कर दें पाथ सी ड्राइव। क्लियर है? सी ड्राइव आपको बोल देना है बस, और कुछ नहीं है। तो मेरे कंप्यूटर पे सी ड्राइव में MinGW नाम से एक फोल्डर बन गया है। मैंने सिर्फ लिखा था पाथ के नाम पे सी कोलन स्लैश और कुछ नहीं लिखा, ठीक है। और MinGW नाम का फोल्डर बन गया है सी ड्राइव में। इस पे आप डबल क्लिक करते हैं, देखिए इसके अंदर बिन फोल्डर है और बिन फोल्डर के अंदर अगर आप नोटिस करेंगे तो आपको gcc.exe file भी मिलेगी और g++.exe file भी मिलेगी, और यही दोनों हैं कंपाइलर्स। ठीक है, तो ये दोनों कंपाइलर्स आपके आ गए। कहाँ पे हैं ये? सी ड्राइव में, MinGW में, बिन में। अगर आप कहीं और स्टोर कर देते हैं तो आप उसका पाथ देख लीजिए कहाँ पे आपने MinGW को रखा है, वहां तक के बिन फोल्डर तक का पाथ आप कॉपी कर लीजिए। कैसे करेंगे? यहाँ पे आप क्लिक करिए, इसको आप कॉपी कर लीजिए, ये कॉपी हो गया, ठीक, कॉपी हो गया। अरे मैंने पेस्ट कर दिया शायद, कॉपी हो गया। कॉपी करने के बाद अब आपको एनवायरनमेंट वेरिएबल सेट करने हैं। एनवायरनमेंट वेरिएबल सेट करने के लिए आप नीचे टाइप सर्च टू हेयर में लिखें एनवायरनमेंट वेरिएबल। आप देखिए आ गया एडिट सिस्टम एनवायरनमेंट वेरिएबल। तो इस पर क्लिक करता हूं मैं, आप देखेंगे एक स्क्रीन आई है जिसमें लिखा है सिस्टम प्रॉपर्टीज और यहाँ पे एडवांस टैब है। या एडवांस टैब में नीचे एनवायरनमेंट वेरिएबल्स करके एक बटन है, इस पर आप करेंगे क्लिक। क्या आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पाथ नाम का एक वेरिएबल है? आप इसके, इसको सेलेक्ट करके एडिट पे कर दीजिए क्लिक। यहाँ पर ढेर सारे पाथ सेट हैं, कुछ आपने किए होंगे, कुछ पहले से सेट हो गए होंगे किसी सॉफ्टवेयर के इंस्टॉलेशन की वजह से। यहाँ पर मैंने ये पाथ मेंशन कर दिया है। अगर आपको कोई नया पाथ जोड़ना होता है तो आप न्यू पे जाते हैं और यहाँ पर पाथ लिख देते हैं। क्लियर? बहुत सिंपल है। और ओके करके बाहर आएंगे, ओके ओके करके आप बाहर आ जाएंगे। तो मैंने पाथ के रूप में क्या लिखा है, बिन फोल्डर तक का पाथ, कि बिन फोल्डर कहाँ है, मिन जी डब्ल्यू का बिन फोल्डर कहाँ है, बस इतना ही करना है। ये हो गया, ओके ओके करके आप बाहर आ जाइए, ये सेटिंग सेव हो गई। अब इसके बाद मैंने कहा वी एस कोड, तो वी एस कोड को हम लोग स्टार्ट करते हैं। वी एस कोड, ये रहा विजुअल स्टूडियो कोड, है ना, इसको मैंने स्टार्ट कर दिया, ये वी एस कोड स्टार्ट हो गया। ठीक है, वी एस कोड स्टार्ट हो गया। ये कोई फोल्डर है जिसमें कुछ प्रोग्राम रखा हुआ है, तो ये लास्ट ओपन्ड फोल्डर को ही दिखा देता है, है ना। आप चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं। कलर वलर थीम ये सब सेटिंग आप ऑनलाइन सर्च कर लीजिएगा, बहुत सारी सेटिंग्स होती हैं, वो आप कर सकते हो। पर जैसे यहाँ पे रखा हुआ है एक फोल्डर दिखा रहा है ना, वी एस नाम से फोल्डर है, वो मेरे कंप्यूटर में ही कहीं पर बना होगा, मैं दिखा देता हूँ आपको। लाइक Saurabh Shukla क्लासेस में, कोर्सेज में, सी प्रोग्राम्स के अंदर ये वी एस नाम का एक फोल्डर बना हुआ है। कहीं आप अपने कंप्यूटर पे कहीं पर भी एक फोल्डर डिसाइड कर लीजिए जहां पे आपको प्रोग्राम्स बना के रखने हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ये रखे हुए हैं। मैं एक काम करता हूँ, ये सारी फाइल्स को डिलीट कर देता हूँ। ये मैंने सारी फाइल्स को डिलीट कर दिया। अभी वी एस फोल्डर एम्प्टी है, देखो यहाँ से भी हट गई हैं सारी फाइल्स। ठीक है, ये गेट स्टार्टेड वाले को भी हटा दो। मैंने कहा पहले आपको दो एक्सटेंशंस इंस्टॉल करने, तो एक्सटेंशंस कैसे करने होते हैं, ये वी एस कोड पे आप देखें लेफ्ट साइड में ये कुछ आइकन्स बने हुए हैं, इनमें से आप देखिए सबसे नीचे ये जो आइकन दिया हुआ है जिसपे लिखा हुआ है एक्सटेंशंस, इस पर आप क्लिक करिए तो जो एक्सटेंशंस इंस्टॉल्ड होंगे उनकी लिस्ट वो दिखाएगा और यहाँ पे एक सर्च बॉक्स भी होगा। आपको सबसे पहले इंस्टॉल करना है सी C++ वाला, तो आपने देखा सी C++ तो देखिए पहला ऑप्शन ही जो आता है ना, ये यही माइक्रोसॉफ्ट वाला C C plus plus IntelliSense, आपको इसको डाउनलोड इंस्टॉल करना है। ठीक है, मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल करके रखा हुआ है, तो यहाँ पे अनइंस्टॉल का ऑप्शन आ रहा है या डिसेबल करने का ऑप्शन आ रहा है, तो ये आपको इंस्टॉल करना है। जैसे यहाँ पे जो मैंने इंस्टॉल नहीं करा है उसके साथ में इंस्टॉल लिखा हुआ आ रहा है, that means उस पर क्लिक करूंगा तो वो इंस्टॉल हो जाएगा। तो आपको जब भी जो प्लगइन लगता है वो इंस्टॉल किया जा सकता है। फिलहाल ये इंस्टॉल्ड है, आप इंस्टॉल कर लीजिएगा, सिंपल एक क्लिक पे इंस्टॉल हो जाता है, उसमें कुछ भी आपको सेटिंग अलग से नहीं करनी है। दूसरी चीज आपको करना है कोड रनर, कोड रनर, ठीक है। और कोड रनर जो है उसमें ये देखिए जुन हैन वाला पहले नंबर पे दिखाई दे रहा है, बस ये नाम आप चेक कर लेना, कुछ और मत इंस्टॉल कर लेना। तो इसको आप क्लिक कर देना, इसमें भी इंस्टॉल लिखा हुआ रहेगा, आप उस पर क्लिक करेंगे तो ये इंस्टॉल हो जाएगा। क्लियर? इतनी सेटिंग आप कर लेंगे, बस इतना आपने कर लिया तो आपका सिस्टम अब रेडी है, अब आप प्रोग्राम्स बना सकते हैं। यस, ओके, चलो ठीक है। अब क्या आप चाहते हैं कि मैं अभी एक प्रोग्राम भी बना के बताऊं? तो देखो यहाँ पर अभी वीएस कोड वाला फोल्डर एम्प्टी है ना, तो यहाँ पर मैंने न्यू फाइल पे क्लिक करा और यहाँ पे फाइल का नाम मैंने रख दिया test dot C, test dot C. तो ये देखिए एक फाइल बन गई, इसके अंदर मैं कोई प्रोग्राम बना सकता हूँ। जैसे मैंने लिखा, कोई भी प्रोग्राम बना देता हूँ। एंड बेसिकली अभी मैं प्रोग्रामिंग अगली क्लास से सिखाऊंगा, अभी मैं सिर्फ चला के दिखाने के लिए एक प्रोग्राम बना रहा हूँ। Hash include S T D I O dot H int main, और फिर प्रोग्राम में मैंने एक लाइन लिख दी है printf hello semicolon. Okay, बस अब यहां पर आप देख सकते हैं राइट में एक, एक ट्रायंगुलर प्ले बटन आपको दिखाई दे रही है, है ना, इस पे आप क्लिक कर सकते हैं। जब आप इस पे पहली बार क्लिक करेंगे ना तो ये आपसे इस तरह से पूछता है, तो ये C C plus plus G C G C C dot E X C build वाला ये जो है ना, इसको सेलेक्ट कर लीजिए। इसमें कंपाइलर देखिए डिटेक्ट कर रहा है सी ड्राइव में मिन जी डब्ल्यू के अंदर बिन फोल्डर के अंदर जो G C C dot E X C है उसको वो ऑटोमेटिकली उसने ले लिया। आप इस पर बस क्लिक कर दीजिए, आप देखेंगे ये बिल्ड हो रहा है, तो ये सक्सेसफुली बिल्ड हो गया है, ठीक है। और ये टर्मिनल में हम रन भी कर सकते हैं।
ठीक है, तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पर, अभी ये स्लो है, थोड़ा सा चल रहा है, बहुत सारी चीजें इसने लिख दी हैं। हाँ, ये क्या बोल रहा है, thread one hit break point one. अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं। यहाँ पे तीन ऑप्शंस दिए हुए थे, मैं run C C plus plus file कर देता हूँ। आप देखें हेलो लिखा हुआ आ रहा है नीचे। एक्चुअल में इसका जो आउटपुट विंडो है ना, ये टर्मिनल ही है। जो टर्मिनल नीचे लिखा हुआ है ना, ये आउटपुट विंडो यहाँ पर ये दिख रहा है। ये हेलो दिख रहा है आपको? यस, ये हेलो प्रिंट हो रहा है। अगर आपको ये इतना सब देखने में मजा नहीं आ रहा है, क्योंकि कोड ब्लॉक्स वालों को तो नहीं आता है, तो यहाँ पर मैं पावर शेल को तो डिलीट करता हूँ, इसको भी डिलीट करता हूँ, सिंपल कमांड प्रॉम्प्ट पे जाता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर मुझे इस प्रोग्राम को रन करना है, तो मैं लिखूंगा टेस्ट और एंटर कर दूंगा। देखिए हेलो प्रिंट हो रहा है। तो ऐसे भी आप इसको रन कर सकते हो, पर ये टर्मिनल पे आपको रन करना है, ठीक है। इस प्रोग्राम में मैं एक लाइन और लिख देता हूँ, गेट सी एच, और इसके लिए मैं एक और हेडर फाइल लिख दूंगा, इंक्लूड कोनियो डॉट एच। मैं फिर कह रहा हूं कि ये मैं अभी सिखा नहीं रहा हूं, ये सिर्फ एक टेस्ट रन है, चला के देख रहे हैं और कुछ भी नहीं है। आप देखेंगे यहाँ पर हेलो प्रिंट हो रहा है और हेलो के बाद आपको यहाँ कुछ प्रॉम्प्ट नहीं दिखाई दे रहा है, because अभी प्रोग्राम एंड नहीं हुआ है, ठीक है। जैसे मैंने एंटर हिट किया है वैसे ही प्रोग्राम एंड हुआ है। अगर आप इसको बंद करें और आप देखें कि वीएस नाम के फोल्डर के अंदर ये टेस्ट डॉट सी फाइल और टेस्ट डॉट ई एक्स ई फाइल बन गई है। तो क्या आपने नोटिस किया कि test dot C source file है, लिखा भी हुआ है उसके आगे सोर्स फाइल, और फिर आप देख रहे हैं नीचे टेस्ट डॉट ई एक्स ई। ये टेस्ट डॉट ई एक्स ई कब बनी? जब हमने उसको रन किया था ना, तभी वो बिल्ड हुआ होगा और तभी ये टेस्ट डॉट ई एक्स ई फाइल बनी। अगर मैं इस ई एक्स ई फाइल पर डायरेक्टली डबल क्लिक करूं, क्योंकि आप किसी को सॉफ्टवेयर दोगे तो आप वी एस कोड थोड़ी दोगे, आप तो उसे ये ई एक्स ई फाइल दोगे। तो आप क्या करते हो, ये ई एक्स ई फाइल किसी को देते हो, वो अपने सिस्टम पे ले जाके इस पर डबल क्लिक करता है। जब वो इस पर डबल क्लिक करेगा तो इस तरीके से एक सेपरेट विंडो ओपन होगी जिसपे ये हेलो लिखा हुआ है। इसका मतलब आपको वी एस कोड की जरूरत नहीं है सॉफ्टवेयर को रन करने के लिए, सॉफ्टवेयर को डेवलप करने के लिए आपको वी एस कोड की जरूरत है।
या वीएस कोड नहीं तो कोड ब्लॉक्स आप यूज कर रहे हो। तो वीएस कोड पे आपको आउटपुट अगर देखना है तो ये टर्मिनल विंडो पे आप देख सकते हो। अगर आपको इसका लुक एंड फील पसंद नहीं आता है तो कोई बात नहीं, आप यहाँ से भी डबल क्लिक करके रन करके देख सकते हो। लेकिन ऑब्वियसली बात है, जब आप प्रोग्रामिंग कर रहे होगे तो यहाँ बार बार आके डबल क्लिक आप नहीं करना प्रेफर करोगे, आप यहीं पे रन करना प्रेफर करोगे। समझ में आया क्या सभी को? चलिए, अब आप लोगों को आज की क्लास कैसी लगी, आपको क्लास के बारे में क्या कहना है, कुछ आप कहना चाहें तो मैं दो तीन मिनट आपसे बात करना चाहता हूं, उसके बाद फिर सेशन को एंड करेंगे। हाँ, ऑलमोस्ट डेढ़ घंटे की क्लास हो गई, पहली क्लास थी ना इसलिए। देखो ये टोटली आपके ऊपर है, आपको कोड ब्लॉक्स पे करना है तो कोड ब्लॉक्स पे करिए, वीएस कोड पे करना है तो उस पे करिए, कोई फर्क नहीं पड़ता है, प्रोग्राम तो वैसे ही बनाना ही। मुझे पर्सनली पता नहीं, सी C++ के लिए वीएस कोड उतना पसंद नहीं है, मुझे कोड ब्लॉक्स ज्यादा पसंद है। लेकिन वीएस कोड मुझे पसंद है जब मैं दूसरे प्रोग्राम्स बनाता हूँ। यदि वेब डेवलपमेंट मुझे करना होता है तो मुझे ज्यादा बेटर लगता है कि मैं वीएस कोड पे करूँ। मजा आ रहा है सबको, पसंद आ रहा है? अभी तो खैर क्लास की शुरुआत है। यस, मैं जानता हूं कि आज पहली क्लास है और तेरह दिन मुझे पढ़ाना है, तो मैं ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। मैं हर दिन आपको कुछ नया पढ़ाऊंगा, सिखाऊंगा। ये इंस्टॉलेशन वगैरह तो ये एक दिन की बात रहती है, एक बार आप सेटअप कर लीजिए, उसके बाद तो रोज उस पर प्रैक्टिस ही करनी है। और ये सब चीजें तो आपको नेट पे दस जगह मिल जाती हैं, ये इतनी मुश्किल चीजें नहीं होती सेटअप करना वगैरह। ठीक है, ट्रबल शूटिंग एक प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन उसके लिए भी आप इंटरनेट को एक्सप्लोर करते हैं तो वो भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। मैंने आपको चीजें लिखवा दी हैं, आपको सारे के सारे नोट्स मिल जाएंगे। कहाँ पे मिलेंगे मैंने आज के वीडियो में शुरुआत में बताया हुआ है, आई न्यूरॉन की वेबसाइट पे, और उस पर आपको एनरोल कैसे करना है तो आपको लिंक मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप उसको चेक कर लीजिएगा। क्लियर? मुझे आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा। मैं जानना चाहता हूं कि आपको इस क्लास से क्या उम्मीद है, आप कैसा लग रहा है आपको ये प्लेटफॉर्म, और आप कितने एंथुजियास्टिक हैं इसको सीखने में, तो मैं ज़रूर जानना चाहूँगा। प्राइजेस आपको मिलेंगे, जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ इससे रिलेटेड असाइनमेंट आपको मिलेगा, नोट्स मिलेंगे, क्विजेज मिलेंगे, और फ्राइडे को जो क्विज आएगा उस पर बेस्ड आपको प्राइजेस मिलेंगे। लेकिन फ्राइडे को जो कुछ आएगा वो हफ्ते भर में जो पढ़ा होगा उसी से रिलेटेड क्वेश्चंस आपको दिए जाएंगे। तो is that okay?
लाइक्स तो अभी सिर्फ 1119 आए, 1120। मुझे ऐसी उम्मीद थी कि कम से कम 2000 लाइक तो आने चाहिए यार, C-Language तो सभी को पढ़ना है, नहीं पढ़ना क्या? डेली क्लासेस होंगी बिल्कुल, Monday to Friday daily classes होंगी। देखो किसी को कोई कंफ्यूजन है ना, इस वीडियो की शुरुआत में मैंने सारी चीजें बताई हुई हैं, आप उसको एक बार गो थ्रू कर लेना। तो चलिए एंड करें सेशन को, डेढ़ घंटे हो गए, आप लोगों को भी सोना होगा। चलिए तो नेक्स्ट क्लास हमारी कल है और कल की क्लास में हम सीधे C-Language स्टार्ट कर देंगे, सारे बेसिक्स उसके पढ़ डालेंगे। थोड़ा सा हिस्ट्री बता दूंगा, पर हिस्ट्री में जल्दी से कंप्लीट करूंगा, उसमें ज्यादा टाइम खराब नहीं करेंगे हम लोग। मेन चीज C-Language में कोडिंग कैसे लिखते हैं सीधे वहां से स्टार्ट करेंगे। हाँ ऑब्वियसली बेसिक से ही स्टार्ट करूंगा, यानी कल आप प्रोग्राम बनाने की स्थिति में नहीं आएंगे, लेकिन हाँ कल आप सीखेंगे जो बेसिक एलिमेंट्स होते हैं प्रोग्रामिंग के, वो क्या होते हैं। वो जब आप सीखेंगे उन्हीं को मिलाकर आप कोडिंग करने वाले हैं, उन्हीं को लिखकर आप कोडिंग करने वाले हैं। तो हम लोग कल बेसिक प्रोग्रामिंग इंग्रेडिएंट सीखने वाले हैं, ठीक है। तो बी रेडी, कल मिलते हैं हम लोग सेम टाइम 9:45। Okay, good night, good night, good night.